सब्सक्राइब कर दो आ तुर्ण के पहले करते ङ४र ना वाज उसके बारें बात करेंगे ना जो चीज है हम बताते हैं कि यह दोड़ने में भी रेस निकलती है उनकी ठीक है तो आज हम उनकी बात करेंगे जिनको भी दोड़ के पीछे सब कुछ सब्सक्राइब करता है तो अभी तक तुम्हारी बोड़ी में कमी हुई नहीं है तो पूरा किसको कर रहे हो और एक्स्राग्लू कॉंडी लोगे तो उससे दिक्कत और हो जाती है कि गला सूखने लगता है क्योंकि क्या होता है ग्लू कॉंडी में बेसिकली होता है सुगर ठीक है तो सुगर क्या करता है बोड़ी को डिहाइडरेट कर देता है तो इसलिए हमेशा ध्यान अखो और हम जो बात कर रहे दे किसकी गलू कॉंडी की वह पहले नहीं लिएना होता है रेप्लेनिस करता है यह फालतु में अपना नाटा करवा लोगे तो गलू कॉंडी पहले नहीं लेना है इस बात को गाट बांद लो दूसरी चीज इस बिलकुल मत खाना हम तुमसे हाथ जोड़ के बिंती कर रहा है चना चना नहीं खाना है अब कुछ लोग बोतल में भर के लाते हैं बिगो के देखो अगर हम बात करें आज से कुछ साल पहले कि तो कर सकते थे क्योंकि तब सबकी पेट की हेल्थ अच्छी थी आज किसी का पेट तक तो साफ होता नहीं दोड़ के पहले त दिकत होगी कि चना जब तुम खाओगे तो डाइजेशन में इतनी इनर्जी चली जाती कि तुम दोड़ में 200 मीटर में तुमाई सांसे फूल जाएंगी घवराट होने लगेगी अब यह चीजे तुम्हें समझ में आती नहीं क्योंकि तुम्हें लगता है कि चना सकती देत ठीक है तो यह चीज दियानक ना उसके बाद दूद से बनी चीजें दूद से बनी चीजें दूद से बनी चीजें में सिर्फ दूद ही सामिल है समझो मेरी बात को ठीक है दूद से बनी चीजें में दूद ही सामिल है अब इसमें हम क्या छेना जो आता है उसकी बात नहीं क कर रहे हम सिर्फ दूद की बात कर रहे हैं डूद तीन चमच दही के साथ कुछ खाके चले जाते उससे भी दिक्कत नहीं होती है बस मेरी में समस्या है दूद से बनी चीज़े उसे ठीक है तो बस यह जो तीन चीजें इनको कंजूम ना करना किसी भी कीमत पे बाकि अगर तुम आलू खाना चाहते हो केला खाना चाहते हो सेव लटा चाहते हो रेड बूल इस्टिंग कोज़ भी पीना चाहते हो देट फाइन कोई दिक्कत नहीं कोल्ड रिंग नहीं रेड बूल तक ठीक है क्योंकि कैफीन मिल ला जो तो फाइदा करेंगा कोड़िंग नहीं वो तुम्हें खतम कर देगे अंदर से ठीक है चलो राम र जय हिंद जय भारत भारत मता की जय रादे रादे जय सेरी राम